जैसा कि मैंने पिछले वाले वीडियोस में बताया था कि Circuit Breaker क्या होते हैं और यह कैसे काम करता है, तो आज के इस वीडियो में जो हम लोग उन Circuit Breaker के बारे में बात करेंगे जो हमारे power substation और बड़े-बड़े पावर ग्रिड्स में यूज़ किए जाते हैं। जैसा कि मैंने पिछले वाले वीडियोस में बताया था कि जो हमारे हाई वोल्टेज के Circuit Breaker होते हैं वह मेनली आर्क क्विंचिंग मीडियम के हिसाब से जो है चार कैटेगरी में बांटा गया: vacuum circuit breaker, air circuit breaker, oil circuit breaker और SF6 circuit breaker. अगर हम बात करें vacuum circuit breaker की तो ये क्या है हमारा, ये हमारा vacuum circuit breaker है। इसमें भी आपका जो है एक फिक्स कॉन्टैक्ट और एक मूविंग कॉन्टैक्ट होते हैं। जैसा कि हमने पिछले वाले वीडियोस में देखा भी था कि जब फॉल्ट की कंडीशन होती है तब जो है आपका फिक्स्ड कॉन्टैक्ट और मूविंग कॉन्टैक्ट जो होते हैं वो एक दूसरे से अलग हो जाते हैं और उसी टाइम उस खाली जगह पर जो है वो आर्क प्रोड्यूस हो जाते हैं। तो जो vacuum circuit breaker होती है उसका जो फिक्स कॉन्टैक्ट और जो मूविंग कॉन्टैक्ट होते हैं वह जो है इंसुलेटिंग इन्वेलप से जो है पूरी तरीके से जो है सील होती है। तो आर्क को क्विंच करने के लिए मतलब बुझाने के लिए जो हम लोग वैक्यूम का यूज़ करते हैं। वैक्यूम की जो प्रेशर होती है वह ten to the power minus four to ten to the power minus six torr होती है। इसकी जो क्लियरेंस टाइम जो होती है वह 40 मिली सेकेंड से भी कम की होती है।
Vacuum circuit breaker का इस्तेमाल जो हम लोग 38 केवी से कम वोल्टेज रेंज पे जो हम लोग यूज़ करते हैं। तो जो हमारी vacuum circuit breaker होती है उसको जो हम लोग मेनली 11 केवी और 33 केवी वोल्टेज रेंज पे जो हम लोग यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल पे अगर हम बात करें तो 33 बाई 11 केवी की जो हमारी power substation होती है वहाँ पर अगर आप विजिट करने के लिए जाओगे तो आपको बहुत ही आसानी से देखने को मिल जाएँगे। अगर आप इस power substation के कंट्रोल रूम में भी जाओगे तो वहाँ पर जो आपके कंट्रोल रूम में जो आपके कंट्रोल पैनल्स होते हैं वहाँ पर भी आपको 11 केवी और 33 केवी की जो कंट्रोल पैनल्स होंगे वहाँ पर भी आपका जो है vacuum circuit breaker यूज़ होता है। जो हमारी vacuum circuit breaker होती है उसको जो हम लोग 38 केवी के ऊपर वाले वोल्टेज रेंज पे नहीं यूज़ करते हैं क्योंकि इसका जो कॉस्ट है वो बढ़ते चला जाता है, इसलिए हाई कॉस्ट की वजह से इसलिए जो हम लोग 38 केवी के ऊपर वाली लाइन पे हम लोग यूज़ नहीं करते हैं। अब जो हम लोग देखेंगे SF6 circuit breaker के बारे में देखेंगे। SF6 का मतलब
होता है सल्फर हेक्साफ्लोराइड।
तो जो SF6 गैस होती है वह हाईली डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ वाली होती है
और साथ ही साथ जो है हाई हीट ट्रांसफ़र प्रॉपर्टी होती है। कहने का मतलब लगभग 1.6 टाइम जो है जल्दी हीट ट्रांसफ़र करता है आपकी एयर से।
इस तरह के Circuit Breaker में आग लगने का रिस्क बहुत ही कम होता है क्योंकि SF6 जो होती है वो नॉन फ्लेमेबल गैस होती है, मतलब उसमें जल्दी आग नहीं पकड़ती है।
S F six circuit breaker की ऑपरेशन नॉइस लेस होती है, मतलब जो ऑपरेट होती है तो नॉइस जो है आवाज़ बहुत कम करती है। तो जब भी फॉल्ट की कंडीशन होगी तो आपका आर्क प्रोड्यूस होगा, तब जो है S F six circuit breaker के रिजर्वायर से हाई प्रेशर के साथ जो है आपका S F six gas release होगा और ताकि जो है इसके आर्क को बुझा सके। S F six circuit breaker का इस्तेमाल मेनली आउटडोर substation में यूज़ किया जाता है, लाइक 33 K V, sixty six K V, one thirty two K V, two twenty K V, four hundred K V and seven sixty five K V तक यूज़ किया जाता है। बट जो है mainly S F six circuit breaker का इस्तेमाल sixty six K V, one thirty two K V, two twenty K V वाले पावर ग्रिड्स में जो है इस्तेमाल किया जाता है। अगला है हमारा oil circuit breaker. तो oil circuit breaker जो होते हैं वह आर्क को क्विंच करने के लिए, मतलब बुझाने के लिए जो है ऑयल का यूज़ करते हैं। Oil circuit breaker के दोनों कॉन्टैक्ट जो होते हैं वो क्या होते हैं, हमारे ऑयल में इमर्स्ड होते हैं, डूबे हुए होते हैं। तो ऑयल जो होते हैं वह एक अच्छा इंसुलेटिंग एंड डाइलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी वाली होती है। जैसा कि हम जानते हैं जब हमारा आर्क प्रोड्यूस होता है तब वहाँ के स्पेस में बहुत ही ज़्यादा जो है हीट प्रोड्यूस होता है। तो oil circuit breaker में जब ऐसा होता है तब वहाँ के जो ऑयल होते हैं वह वेपोराइज्ड होना स्टार्ट हो जाते हैं और जो है हाइड्रोजन गैस में जो है डिकम्पोज हो जाते हैं और यह हाइड्रोजन गैस जो है वो ऑयल को पुश करता है और जो है आर्क वाले जगह पर जो है हाइड्रोजन बबल्स बनाता है। तो जो भी गैस बबल्स जो है हमारे आर्क के आसपास होते हैं वह कंप्रेस्ड हो जाते हैं और जो हमारी जो दो कांटेक्ट के बीच में जो आर्किंग स्पेस है वहाँ पर जो है यह बबल जो है ऑयल पे फोर्स डालती है, जिसके वजह से आर्क क्विंचिंग हो जाती है, मतलब आर्क जो है बुझ जाती है।
Oil circuit breaker जो है वह बहुत ही ओल्डेस्ट टाइप की circuit breaker है। Oil circuit breaker दो प्रकार के होते हैं, बल्क oil circuit breaker और दूसरा है हमारा minimum oil circuit breaker. Oil circuit breaker आपको बहुत पुराने वाले जो substation, ये जो पुराने पावर ग्रिड्स होंगे वहीं पर जो है आपको देखने को मिलेगा। Oil circuit breaker का इस्तेमाल अब जो है बहुत कम होने लगा है, क्योंकि
हमारे circuit breaker में ऑयल यूज़ किया जाता है। इन केस कभी जो आपकी ब्रेकर ख़राब हो जाती है और जो है शॉर्ट सर्किट हो जाता है तो हमारा जो ऑयल होता है वो ज़्यादा हीट हो जाएगा और आ हीट होने के वजह से वहाँ पर आग पकड़ने की संभावना बढ़ जाती है। इन केस कभी-कभी ये फट भी जाता है और जो है साथ ही साथ oil circuit breaker का मेंटेनेंस भी ज़्यादा होता है। Minimum oil circuit breaker कुछ हद तक जो है आपका यूज़ भी किया जाता है, क्योंकि इसमें जो है कम ऑयल का जो है यूज़ किया जाता है।
तो minimum oil circuit breaker जो है वो अप टू 400 केवीए तक जो है यूज़ किया जाता है। और लास्ट है हमारा air circuit breaker. जो air circuit breaker होते हैं वह हमारे दो टाइप्स के होते हैं, प्लेन air circuit breaker, दूसरा है हमारा एयर ब्लास्ट circuit breaker. जो हमारे प्लेन air circuit breaker जो होते हैं वह लो वोल्टेज एप्लीकेशन में जो है यूज़ किए जाते हैं, लाइक आपका इलेक्ट्रिकल पैनल्स जो होते हैं। तो नॉर्मली इस टाइप के जो circuit breaker होते हैं वह 800 एम्पेयर से 10000 एम्पेयर तक के रेंज में आपको देखने को मिलेगा। जो हमारे एयर ब्लास्ट circuit breaker होते हैं उसके पास जो है एक टैंक जो है आपका अटैच्ड होता है, जिसके अंदर जो है कंप्रेस्ड एयर जो है भरा होता है। तो जब भी जो आपका आर्क प्रोड्यूस होगा तो यह कंप्रेस्ड एयर नोजल के हेल्प से जो है हाई वेलोसिटी के साथ जो है उस आर्किंग स्पेस पर जाएगी, जिसके वजह से जो है आर्क क्विंच हो जाएगी, बूझ जाएगी। एयर ब्लास्ट circuit breaker जो होते हैं वह अप टू 400 केवी वोल्टेज तक जो है यूज़ कर सकते हैं, बट अब जो है 400 केवी से ऊपर वाले एयर ब्लास्ट circuit breaker भी अब जो है मार्केट में आ चुके हैं। एयर ब्लास्ट circuit breaker जो होते हैं उसमें जो है आग लगने का खतरा भी जो है बहुत कम होता है। यह साइज में भी छोटा होता है और साथ ही साथ जो है मेंटेनेंस भी कम होता है, इसलिए जो है इसे अल्ट्रा हाई वोल्टेज के लिए भी यूज़ किया जाता है। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और अपने इलेक्ट्रिकल फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। Thank you for watching my videos. Good luck and have a nice day.